गाइज वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का। गाइज इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं नीट नीट के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप कैसे आप फॉर्म को फिल करेंगे और आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करना है, क्योंकि कुछ ऐसे इंस्ट्रक्शंस इस बार यूजी के द्वारा जारी किया गया है जिसको आपको एक भी परसेंट अगर आपने गलती किया तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए हर एक स्टेप को केयरफुली आपको फिल करना है, इस बात को आप खास ध्यान रखें। साथ ही साथ गाइज इस वीडियो में हम बताएंगे कि कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, किस क्लास वाले इस फॉर्म को भर सकते हैं, ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। कितनी फीस लगेगी, क्या क्राइटेरिया होने चाहिए, कितने परसेंटाइल होने चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए, इंटर करने के बाद या ग्रेजुएशन करने के बाद। तो चलिए गाइस आपको बताते हैं बारीकी से एक एक पॉइंट, कौन-कौन सा स्टेप पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, एक एक पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ। और कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे, कितने कितने क्वेश्चन आते हैं हर सब्जेक्ट में, वो सारा का सारा डिस्कशन हम आपको syllabus के साथ इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो आप बने रहिएगा, सब कुछ सारी जानकारी आपको दूंगा, ठीक है। चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। पहला पॉइंट ध्यान दीजिएगा, पहले पॉइंट पे सबसे ज़्यादा नज़र आपको डालना है। यहाँ पर जो दिया गया इंस्ट्रक्शन में दिया गया है कि no correction facility will be given at any stage after the registration. कह रहा है कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद कोई करेक्शन की फैसिलिटी यहाँ पर नहीं दी गई है, ठीक है। और नया क्या है एनटीए के द्वारा, कौन सा नोटिफिकेशन नया है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, ठीक। चलिए उसके बाद इस पॉइंट को आप ध्यान दीजिएगा कि आप लोगों को लेफ्ट एंड राइट हैंड्स के जो फिंगर्स हैं, थम्स हैं, उनके इंप्रेशन भी लगेंगे सर्टिफिकेट अपलोड करने से पहले। यानी आप अपना जो भी रिकॉर्ड है इंटर का, हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे, वो सर्टिफिकेट अपलोड करने से पहले आपके फिंगर्स के लेफ्ट और राइट के क्या लगेंगे, पूरा का पूरा इंप्रेशन लगाया जाएगा, यानी उसके निशान लगेंगे, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देने वाली बात है ये। उसके बाद एक चीज़ और यहाँ पर इंक्लूड है, इसे आप ध्यान से सुनिएगा। यदि आप नीट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। बस इसी एप्लीकेशन पर आपको सारी जानकारी मैसेज के माध्यम से भी आप जानकारी ले सकते हैं, अपने मोबाइल पर, फ़ोन पर भी कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन का नाम है सैंड्स ऐप। सैंड्स ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए, ये आसानी से प्ले स्टोर पर मिल जाएगा और वहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन यदि आप चाहिए आपको नीट से रिलेटेड तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक। चलिए अब बात करते हैं इसके अगले स्टेप में कि आपको क्या करना है फॉर्म में, ठीक है।
अब इस पेज को ध्यान से देखिएगा। इस पेज पे आपको क्या करना है, इसको पहले समझना है, समझने का काम करना है। देखिए यहाँ पे दिया है कि जो जनरल कैटेगरी वाले हैं उनको 1600 फीस देना होगा, यानी उनकी फीस कितनी है, 1600 है। जो आउटसाइड इंडिया यानी अदर कंट्रीज के लोग हैं उनको साढ़े आठ हज़ार रुपये फीस जमा करना है, यानी आठ हज़ार पाँच सौ रुपये उनकी फीस लगेगी फार्म की। उसके बाद जनरल, जनरल कैटेगरी के वो व्यक्ति जिनका ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट है जिनके पास, उनका जो फीस है वो सौ रुपये कम हो जाएगी। बहुत बड़ा एहसान नहीं किया गया है, सौ रुपये ही कम हो रहा है, ज़्यादा खुश होने की बात नहीं है। फीस लगभग उतना ही सौ रुपये आपका कम हो जाएगा बस। ओबीसी वाले का भी पंद्रह सौ रुपये लगेगा। उसके बाद S C S T P W B D इन सभी लोगों के कितने लगेंगे, नौ सौ रुपये लगेंगे। ये रही फीस की क्राइटेरिया, इतनी फीस लगेगी। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या ध्यान देना है, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है। एग्जाम की जो डेट है वो सत्रह जुलाई फिक्स किया गया है। जो आपके एग्जाम होंगे वो ऑफलाइन मोड होते हैं, ऑफलाइन मोड होते हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत आराम से हो जाएगा, टेंशन लेने की कोई दिक्कत नहीं है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन में आपको कितने टाइम मिलेंगे वो देख लीजिए, दो सौ मिनट मिलेंगे, यानी तीन घंटे बीस मिनट आपको मिलेंगे। ठीक, दो बजे से और पाँच बज के बीस मिनट तक एग्जाम होगा, दो बजे से स्टार्टिंग होगा और यही एक टाइमिंग यहाँ पर फिक्स किया गया है। ओके, तो कुछ इस तरीके से यहाँ का जो नोटिफिकेशन है वो भी मैं आपको दे दिया हूँ। अब आपको फॉर्म को किस स्टेप में, कितने स्टेप में कंप्लीट करना है उसे देख लीजिए। पहला स्टेप होगा रजिस्ट्रेशन, पहले स्टेप में रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद दूसरे स्टेप में आपको कंप्लीट करना होगा एप्लीकेशन फॉर्म। जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, पासवर्ड तैयार कर लेंगे अपना, देन उसके बाद उस पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको आगे का जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसे फिल करना है, कंप्लीट करना है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट में हो जाएगा, तो यहाँ पर दिया गया है ये पूरा का पूरा जो नोटिफिकेशन है आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा, वहाँ से आप लोड कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से इंस्ट्रक्शन को और भी तरीके से समझ सकते हैं। कितने साइज़ की फ़ोटो लगेगी, सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट को कितने साइज़ का अपलोड करना है, और सारे के सारे यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं। देन लास्ट स्टेप होगा, तीसरा स्टेप होगा फीस पेमेंट का। फीस पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, किसी भी कार्ड से आप कर सकते हैं, अपने पास होगा उससे आप यूज करके आप जो है फीस पेमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे पेज हैं, 134 पेज का ये पूरा का पूरा एनटीए द्वारा जारी किया जो नोटिफिकेशन है वो दिया गया है। पढ़ने लगेंगे तो काफ़ी टाइम बीत जाएगा। यहाँ पर सिर्फ इम्पोर्टेंट पॉइंट पर ही हम आपको बताने वाले हैं जो कि आपके काम का है, बाकी सारी चीज़ें आप दिमाग से अपने आप निकाल दीजिए। चलिए अगले स्टेप में हो जाएगा।
यहाँ से अब शुरुआत होगी syllabus पैटर्न की। एग्जामिनेशन में कैसे syllabus होगा, किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, वो यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ। जो सब्जेक्ट होंगे वो लगभग चार सब्जेक्ट होंगे। कितने सब्जेक्ट होंगे? चार सब्जेक्ट आपको तैयार करना होगा। जो लोग पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक दो बार एग्जाम दे भी चुके हैं, उनको तो ये सारी चीज़ें पता होगी पहले से, ठीक है। जो नए लोग हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जानना। चार सब्जेक्ट होते हैं। पहला सब्जेक्ट होता है फिजिक्स, ठीक है, फिजिक्स। दूसरा सब्जेक्ट होता है केमिस्ट्री, ठीक है, और तीसरा सब्जेक्ट होता है botany, botany, और चौथा सब्जेक्ट होता है जूलॉजी, ठीक है, जूलॉजी। सो गाइस, biology यानी botany जूलॉजी का जो syllabus है वो मैं यहाँ आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं biology का एक टीचर हूँ, इसलिए इसका syllabus मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। बाकी के जो syllabus है वो भी आपके, आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। तो यहाँ पर जो पैटर्न रखा गया है, हर एक सब्जेक्ट में दो सेक्शन रखा गया है। ये देखिए, इस चार्ट को ध्यान से केयरफुली समझिएगा, क्योंकि एग्जाम आप देने जा रहे हैं। ओके, अब सब्जेक्ट फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में यहाँ पर देख लीजिए सेक्शन ए और सेक्शन बी, यानी हर सब्जेक्ट में दो सेक्शन रखेंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन होंगे, 35 क्वेश्चन होंगे। सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन होंगे। हर सब्जेक्ट में यही पैटर्न होगा, आप देख सकते हैं। देखिए, केमिस्ट्री में भी 35 और 15, botany में भी 35 15, जूलॉजी में भी 35 और 15, यानी हर सेक्शन में, सेक्शन ए में चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो 35 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे और सेक्शन बी में बीस क्वेश्चन, सॉरी पंद्रह क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होंगे। इस तरीके से सेक्शन ए के जो क्वेश्चन होंगे वो होंगे 140 नंबर के और सेक्शन बी के जो क्वेश्चन होंगे उसके नंबर होंगे 40 नंबर, ठीक। यानी हर एक क्वेश्चन लगभग होगा कितने नंबर का, 4 नंबर का होगा। ओके, बस आपको ये ध्यान देना है कि सेक्शन ए के सभी क्वेश्चन आपको अटेंड करने हैं और हर एक क्वेश्चन 4 नंबर का होगा, जबकि सेक्शन बी के 15 क्वेश्चन में से 10 क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करने हैं। कितने क्वेश्चन? 10 क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करने हैं, यानी कि 15 के 15 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने, केवल 10 क्वेश्चन ही, ठीक। और हर एक क्वेश्चन 4 नंबर का होगा। इस तरीके से टोटल पहले सेक्शन में 140 और दूसरे सेक्शन में 40 नंबर आपको मिल जाएंगे और टोटल सभी सब्जेक्ट के मिला करके 720 नंबर का होगा, ठीक है, 720 नंबर होंगे। और जो क्वेश्चन पैटर्न होंगे वो एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, यानी ऑप्शनल वाले होंगे, हर एक क्वेश्चन में 4 ऑप्शन होंगे। चलिए, नेक्स्ट बात आपको क्या ध्यान देना है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, लिखा हुआ है, पे दिया गया है करेक्ट आंसर पर आपको चार नंबर मिल जाएंगे, लेकिन इनकरेक्ट आंसर पे कोई नंबर नहीं मिलेगा, बट एक नंबर माइनस जरूर हो जाएगा। मतलब कि आप सही जवाब देते हैं तो आपको चार नंबर मिलेगा और गलत जवाब देते हैं तो एक माइनस भी हो जाएगा। ठीक, माइनस मार्किंग है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, जो आंसर आप नहीं देते हैं उसका तो वैसे भी आपको जीरो मिलने वाला है, यानी जिस क्वेश्चन का जवाब आप नहीं देंगे उसका आपको जीरो मिलेगा। लेकिन मार्क फॉर रिव्यू अगर आप किसी क्वेश्चन पे टिक कर दिए हैं, यानी कि बाद में आप देखेंगे और गलती से टाइम नहीं मिला और वो क्वेश्चन छूट गया, मार्क फॉर रिव्यू में ही रह गया, तो उसका भी आपको वो नंबर यानी वो क्वेश्चन चेक नहीं होगा, जब बल्कि उसका जीरो नंबर आपको मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे, if more than one option is four to be found to be correct then four mark will be awarded to only those who have mark any of the correct option. यानी कि किसी भी क्वेश्चन में यदि एक या एक से अधिक आंसर हैं, मतलब कहने का मतलब है कि जैसे एक क्वेश्चन दिया गया है और उस क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं और उनमें से दो ऑप्शन सही हैं, ठीक, दो ऑप्शन सही है या उससे भी ज़्यादा कई ऑप्शन सही हैं, ठीक, और कोई और ऑप्शन के बाद ऑप्शन कोई नहीं दिया गया है, तो इस कंडीशन में कोई भी ऑप्शन आप एक ऑप्शन टिक कर दीजिए और आपको चार नंबर मिल जाएगा। मतलब कि वो क्वेश्चन के जो ऑप्शन है वो गलत दिए गए हैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नहीं दिया गया है, ठीक है, तो उसमें आपको चार नंबर प्राप्त हो जाएंगे। ठीक, इस तरीके के कुछ क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है। अब यहाँ पे ध्यान देते हैं कि जो आपका पेपर होगा ऑफलाइन मोड होगा, तीन घंटे बीस मिनट का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। जिन बच्चों ने फॉर्म भरते समय इंग्लिश सब्जेक्ट ले चूज कर लिया है, यानी कि जो पेपर है वो इंग्लिश भाषा में आपने चूज किया है, तो जो पेपर मिलेगा टोटल इंग्लिश में मिलेगा, ठीक। लेकिन जिन बच्चों ने फॉर्म भरते समय हिंदी में सब्जेक्ट, हिंदी लैंग्वेज को चूज किया है, तो वो जो बुकलेट होगी यानी टेस्ट बुकलेट जो होगी वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगी। ओके, तो बहुत ध्यान देना, जिनकी इंग्लिश कमज़ोर है वो लोग हिंदी लैंग्वेज ही चूज करें, जिसके जिसके कारण एक तरफ हिंदी में क्वेश्चन होगा, वही क्वेश्चन उसके सामने इंग्लिश में होगा, ताकि आपको पढ़ने और समझने में कोई दिक्कत ना हो। आसानी तरीके से जो क्वेश्चन आपको इंग्लिश में ना समझ में आ रहा हो, आप हिंदी में भी समझ करके क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। इसलिए आप हिंदी लैंग्वेज ही ज़्यादातर, मेरा मानना है यही कि आप इंग्लिश के बजाय हिंदी भाषा का ही चयन करें। ओके, सो गाइस, इस तरीके का कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था जो मैंने आपको बताया। अब आगे मैं बात करूंगा syllabus के बारे में कि आपको जो syllabus है वो क्या-क्या पढ़ना है। ओके, तो चलिए सीधे सीधे biology के, अ, कंटेंट पे हम चलते हैं। biology में क्या-क्या आपको तैयार करना चाहिए, कौन सा syllabus का वो पॉइंट है biology का, वो टॉपिक है जिसे आपको पढ़ना चाहिए। लास्ट टाइम में अब बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं रह गया है, तो आप फटाफट उसे टच कर सकते हैं। चलिए, सो गाइस, यहाँ से आ गया है syllabus. पहले syllabus जो है यहाँ पर दिया गया है फिजिक्स का, जो कि, अ, मैं biology का टीचर हूँ, इसलिए आपको फिजिक्स के बारे में जानकारी मैं नहीं दे सकता हूँ कि क्या आपको पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, और साथ ही साथ केमिस्ट्री का बारे में भी मैं आपको नहीं बता सकता। केवल मैं biology का बताऊंगा कि आपको कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा टच करना है लास्ट टाइम में। अब ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है तो आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए जिससे आप अच्छे से अच्छा नंबर गेन कर सकते हैं। ओके, तो चलिए डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आ गया है biology का, अ, जो syllabus है वो आपके सामने आ गया है। सबसे पहले दिया है डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड। इससे कुछ कम ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी यूनिट नंबर फर्स्ट से बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। यानी यहाँ पर क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमी, जो वर्गीकरण है उससे रिलेटेड दिया गया है, तो यहाँ पर कम क्वेश्चन आपको तैयार करने होंगे। सबसे ज़्यादा आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, इस टॉपिक को गाइज आप जितना ज़्यादा पढ़ लें उतना ज़्यादा बेहतर है। syllabus आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ऐसा ना हो कि बिना syllabus के रह जाएं। syllabus आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। दूसरी यूनिट में दिया गया है structural organisation in animal and plants, morphology and modifications, tissues, anatomy and function of different part of flowering plants. Generally botany से रिलेटेड जो आप टॉपिक पढ़ते हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको पुटअप करने को मिल जाएगा। वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन वहाँ पर यही मिलेंगे botany से रिलेटेड। ओके, सो ध्यान दीजिएगा कि इससे रिलेटेड जो मॉर्फोलॉजी है प्लांट टिश्यू की वो जरूर पढ़ लीजिएगा, एनाटॉमी पढ़ लीजिएगा। इस यूनिट में क्वेश्चन हालांकि इससे कम ही आते हैं। माइक्रोबायोलॉजी के जो टॉपिक है उसे ज़्यादा टच कीजिएगा, जैसे यहाँ पर दिया गया है माइक्रोबायोलॉजी में वायरस, बैक्टीरिया, ठीक, मोनेरा, प्रोटिस्टा, ये जो ग्रुप हैं, यानी फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन से रिलेटेड टी एच मॉर्गन ने जो दिया था उससे रिलेटेड जो क्लासेस डिवाइड किए गए हैं, मोनेरा, प्रोटिस्टा, fungi, ठीक है, इन सबको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यानी कह सकते हैं कि ये फर्स्ट यूनिट का ये लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप पढ़ सकते हैं, ठीक, पढ़ सकते हैं नहीं, पढ़िएगा ज़रूर। उसके बाद सीधा सीधा आप cell structure and function, cell से रिलेटेड जितने भी टॉपिक है उन्हें जितना ज़्यादा आप पढ़ लेंगे उतना ही कम है, समझ रहे हैं। Prokaryotic, eukaryotic cell structures, plant cell and animal cell, okay, cell envelopes यानी cell membranes, cell wall, cell organelles, structure and function, Endomembrane system, endoplasmic reticulum, Golgi bodies, lysosome, vacuole, mitochondria, ये सब cell organelles very very most important है, इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यानी कुल मिला के साइटोलॉजी आपको अच्छे से तैयार करना है। ये बी सेल क्या होती है, बी सेल, बी सेल से क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं। और cell division, mitosis, meiosis, cell cycle very very most important, इसको अलग से इसीलिए रखा गया है, यानी इन्हें आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है। नेक्स्ट प्लांट फिजियोलॉजी। अब प्लांट फिजियोलॉजी की गाइस बात करें तो जितना ज़्यादा पढ़ लें उतना ही कम है ये, यानी कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्लांट फिजियोलॉजी। प्लांट फिजियोलॉजी में सबसे ज़्यादा कौन सा पोर्शन इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। मिनरल न्यूट्रिशन से आता है। मिनरल न्यूट्रिशन से एसेंशियल मिनरल क्या होते हैं, माइक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, उनके रोल्स, उनके डिफिशियंसी, उनसे उनसे mineral toxicity, elementary idea of hydroponics, यानी हाइड्रोपोनिक्स से क्वेश्चन आता है, हाइड्रोपोनिक प्रोसेस क्या होती है, कैसे प्लांट ग्रो करता है। And nitrogen cycle very very most important. Nitrogen cycle से लगभग एक दो क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा। Biological nitro fix, nitrogen fixation, nitrogen fixation कैसे होता है, नाइट्रोजन साइकिल का जो वीडियो है वो भी हमने अपलोड कर दिया है अपने चैनल पे, उसे आप देख सकते हैं। सो गाइज, यानी कि ये वाला जो पॉइंट है इसे आपको गौर से ध्यान से पढ़ना है। प्लांट फिजियोलॉजी का ये सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है। उसके बाद सबसे ज़्यादा आपको किस पे ध्यान देना है, फोटोसिंथेसिस पोर्शन पे। फोटोसिंथेसिस का जो चैप्टर है वो बहुत ही लार्ज है, इसे आप जितना ज़्यादा जितने अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं बहुत सारे क्वेश्चन आप कर पाएंगे। फिर आप कहेंगे कि हमने सही बताया था आपको, समझ रहे हैं। C three plants, CAM plant, C four plant, non cyclic electron transport system, very very most important topic of the plant physiology. Then next chapter हो जाएगा respiration, respiration, respiration exchange gases, how gases और exchanges, cellular respiration, glycolysis, fermentation, anaerobic respiration, aerobic respiration. Okay, so guys ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर क्यू, आर क्यू निकालने को आ जाता है, यानी आर क्यू को भी आपको फोकस करना है, एक क्वेश्चन इससे भी मिल जाता है तो आप इसे भी ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हो जाएगा प्लांट ग्रो, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जिसमें हार्मोन्स आ जाएगा, cytokinin hormones, gibberellin, auxin, ethylene, सारे के सारे जो हार्मोन्स हैं उन्हें आप पढ़ लीजिएगा, यानी इस टॉपिक से। ओके, इस तरीके से प्लांट फिजियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करेंगे एनिमल फिजियोलॉजी का। मतलब ये दो ऐसे टॉपिक हैं, प्लांट फिजियोलॉजी, एनिमल फिजियोलॉजी, जिनसे बहुत सारे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, तो इसलिए इन सभी टॉपिक को ध्यान से देखिएगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि एक एक पॉइंट पे अगर डिस्कस करेंगे तो न जाने कितने घंटे तक आपको इंतज़ार करना होगा पूरा syllabus कंप्लीट करने में। इसलिए आप सीधा-सीधा स्क्रीनशॉट ले लीजिए syllabus का और इन पर फोकस कीजिए। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लेते चलिए। तो ये इलेवेंथ का था। अब हम ट्वेल्थ का जो syllabus है, यानी ट्वेल्थ का से कौन कौन से चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट है। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन से जितना ज़्यादा आप तैयार कर लीजिए उतना बेहतर है, ठीक है। रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, रिप्रोडक्शन एक characteristic feature of all organism for continuation of species, modes of reproduction, asexual and sexual, asexual reproduction, modes binary fissions, sporulation, budding, gemmules, fragmentation, vegetative propagation in plants. Plants के केस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शंस। सो गाइज बहुत इंपॉर्टेंट है double fertilization, fertilization, angiospermic reproductions, बहुत ज़्यादा ये पूछ, पूछा जाता है question. Human reproduction next chapter हो जाएगा human reproductions, male and female reproductive systems. इसका वीडियो जल्द ही अपलोड करने वाला हूँ, एक दो दिन के अंदर इसको अपलोड कर दूंगा, इसे आप देख लीजिएगा। बहुत अच्छे तरीके से हमने एडिट किया है इसको और आपके सामने इसका वीडियो बहुत बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूँ, इसलिए आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब अगली जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, यूनिट है, जेनेटिक्स की है। सो गाइस जेनेटिक्स में heredity, variation, Mendelian inheritance, non Mendelian inheritance, incomplete dominance, complete dominance, multiple alleles. अगर बताया जाए तो जेनेटिक्स बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है। तो आप जितना ज़्यादा यहाँ पर दिया गया है उनमें से सभी टॉपिक को, यानी कुल मिला के आपको plant physiology, physiology, animal physiology, genetics and evolution तो उतना ज़्यादा नहीं कह सकते, लेकिन जेनेटिक्स का पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जेनेटिक्स से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, तो इसे आपको ध्यान देना है। Biology and human welfare importance हो जाएगा। बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन, यानी बायोटेक्नोलॉजी का पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके एप्लीकेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, सभी टॉपिक का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। ओके गाइज, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको बहुत ही अच्छे से ये सारा टॉपिक समझ में आ गया होगा, syllabus भी आपको समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए, अब वक्त नहीं रह गया आपके पास। ओके।